नमस्कार दोस्तों, लास्ट वीडियो के अंदर में हमने मून के उपर वेरियस जो मिशन थे, उनको कम्पलीट किया, अब इस वीडियो के अंदर में हम गगनियान के बारे में देखेंगे, और फिर उसके बाद में हम कुछ छोटे मोटे टॉपिक देखेंगे, एंड वीडिय करेंगे next वीडियो में हम various orbits के बारे में देखेंगे space force के बारे में देखेंगे और फिर कुछ missions वगेरा के बारे में देखेंगे तो चलिए start करते हैं उससे पहले जितने भी लोग serious तरीके से इन वीडियो को देख रहे हैं या मतलब जो complete करने की सोच रहे हैं कुछ तो ऐसे होते हैं open करते हैं उसके बारे में लेकिन जो serious तरीके से continuously वीडियो को देख रहे हैं और चाहते हैं कि आगे वीडियो continue रहे end तक वो इस वीडियो के अं इतना time लगाते हैं उसके अंदर में तो थोड़ा उसके अंदर में आपकी तरफ से भी contribution होना चाहिए तो उसके लिए like वाला बटन इस वीडियो के अंदर में आप तबाओगे ताकि मुझे पता लग सके कितने person serious तरीके से इन वीडियो को देख रहे हैं हमारी science and tech की उसके इसको हम continue रखेंगे इसी तरीके से तो start करते हैं गगन यान mission जैसा नाम से पता लग रहा है एक हमारे पास यान means एक वीकल गगन के अंदर जाएगा आस्मान के अंदर में एक वीकल जाएगा उसको बलेंगे गगन यान और ये एक crew module होगा basically क्या मतलब हो रहा है जैसा हमने Orion देखा Orion क्या था एक इस तरीके का capsule था ऐसा capsule था जिसको crew module बोलेंगे उसका नाम था Orion उसके अंदर में बैटके जा रहे थे आदमी वैसे ही इंडिया ने भी इस टाइप का डबा बनाया ये वाला डबा इसके अंदर होगे आदमी और करने के लिए basically service module होता है तो दो चीजें होंगी एक होगा crew module जिसमें astronaut बैठेंगे एक होगा service module जोसको हिलाने डूलाने के अंदर में या उसकी service करने में मदद करेगा और ये दोनों साथ में बैठके 7 दिन तक घुमेंगे अर्थ के अरौंड में 300-400 km के अंदर में 7 दिन तक कैसे घुमते रहेंगे और इसको छोड़ा जाएगा gslv mac3 से तो ये भी थ्यान रखना है आपने और इसकी configuration तो हमने देख ली कि इसके अंदर में 3 चीज़ें आ रही है एक आरा crew module service module और तीसरी चीज़ें आ रही है वीकल जिससे इसको छोड़ा गया तो हमारे पास मैं अगर background की बात करते हैं तो इसको 2004 के अंदर बोला गया था किस टाइब का कोई mission बनाएंगे लेकिन उसको approval नहीं मिला था उस समय तक 2008 के अंदर में इसको 2009 के अंदर में इसको approval मिलता है sanctioning funding बगएर मिलती है लेकिन उसके पहले इनमें start कर दिया था काम अब हमने timeline रख दी कब हम इसको छोड़ने वाले हैं तो सबसे पहले 2004 में इसको बोला गया था 2007 के अंदर में जो plan था इसको बनाने के लिए उसको दे दिया गया उस समय की present government जो थी UPA की comment उसको दे दिया गया अब उस समय उनको दिया गया उन्होंने बोला अच्छी बात है चलो इसको कर लेते हैं लेकिन funding का crunch था उस समय जितने पैसे क्यावशकता थी उतना इसको नहीं मिल पा रहा था इसके कारण ये काफी समय तक delay हुआ तो पहली बात तो इंडिया उस समय उतना rich country नहीं हो करता था और दूसरी बात उस समय financial crisis भी आया था तो काफी problem थी funding का crunch था लेकिन 2014 के बाद में इसको और ज़्यादा push दिया जाता है काफी funding वगरा provide करवाई जाती है और अब तो इसको finalize कर दिया गया है कि इसको छोड़ा एक box जिसको crew module बला जाएगा जिसमें crew बैठेगा वो चाहिए जैसे Orion इस case के अंदर में ना साके case में था वो चाहिए हमें ठीक है service module चाहिए जो उसको propulsion प्रवाइड करवाता है अंदर रहने के लिए space suit चाहिए medicine चाहिए food चाहिए उसके लावा एक vehicle जो की इसको उठा के ल सिस्टम तो उसके लिए का आपको rocket भी चाहिए जो ज्यादा powerful हो और भी इसके अंदर में काफी सारे test होते हैं तो first हमारे पास में एक test किया जाता है 2007 के अंदर में जिसका नम था space capsule recovery experiment अब यह वैसे important नहीं है इनको समझना वगएरा बट मैं आपको बता देता हूं इनके अ सकते हैं उसके लिए हमने एक box को test किया उसको भेजा space के अंदर में थोड़ा समय space के अंदर आ वो एक दो experiment उसने किया और वो नीचे आगया डबा अब इसको हमने चेक कर लिया उसके बाद में उसी को बड़ा कर दिया हमने जो box था वो 500 kg था उसमें उसी को बड़ा किया 3000 kg जिसको हमने crew module बोला गया जिसके अंदर में लोग रहेंगे उसको हमने test कर लिया 2014 में फिर जिस vehicle से इसको launch करना है वो है GSLV Mac 3 उसको 2014 में test कर लिया उसको reusable launch vehicle technology को test किया गया अब इसका direct कोई relationship नहीं आ रहा indirect way के अंदर में relationship आ रहा है इसका मतलब यह हुआ अगर आपने space के अंदर जाना है तो आपको पहले object उपर भीजना है फिर आपको पता हो नची कि वो object आराम आराम से घुमें एक particular trajectory के अंदर में कैसे वो navigate करेगा उसको earth से कैसे guide करेंगे और वो re-entry कैसे करेगा जब आप re-enter करने लगते हो earth के atmosphere में फिर से तो high energy generate होती है और heat increase होती है तो उसके लिए आपके बास में metal की coating करनी पड़ती है बाहर से उसके बाद मैं बचा बाते हैं आप crew को तो यह सब चीजें हमने check करनी थी इसके लिए हमने काफी सारी चीजें हमने check कर ली basically यह हमने बोला 2018 में हमने crew escape system और pad abort test किया इसका मतलब आ रहा है कि यहां पे आया rocket उपर इसके उपर मालो यह service module उसके उपर हमारा जो crew है वो बैठा हुआ है अब मालो कई बार ऐसा होता है कि rocket आपने launch किया और आपने launch किया 10 second के अंदर में rocket फट गया अगर rocket में blast होता है तो crew भी मर जाएगा लेकिन यह जो abort system होता है और escape system होता है इसका मतलब है कि आपका जो rocket है उससे एकदम जैसे हमारे fighter pilot होते हैं वो eject कर जाते हैं वैसे ही वो box जो है वो eject कर जाएगा उपर की तरफ और rocket को नीचे छोड़ देगा अगर rocket में आग लगती है तो वो वाला system भी हमने test कर लिया फिर medicine suit के लिए हमने Russia से contract कर लिया France से contract किया यह आ रहा है हमारे पास में crew module जिसके अंदर में बैठ के जाएंगे है तो इस box के अंदर में हमारे पास लोग होंगे जो कि उपर घुमेंगे उसके लावा हमने Russia के साथ पैक्ट साइन किया फ्रांस के साथ साइन किया यह उतने important नहीं कि पैक्ट यह ball by ball commentary है important है गगन्यान यह crew होगा मतलब इसके अंदर में लोग होंगे और 3 person होगे इसके में साथ दिन तक उपर रहेगा यह important आता है इसके बाद इंडिया जो है fourth country बनेगा जिसने space के अंदर में हमारे लोग भेजे हो है ठीक है पहले USSR, US, China इन्होंने भेजे हो है अपनी की बात की जारी ऐसे तो हमारे पास international space station के अंदर में काफी सारे देशों के वेग्यानी गए हो पांच साथ कितने रहेंगे वो बट साथ वैसे जर्नल वे के अंदर में साथ है अभी change हो सकता है विकास यह वाला जो programming इसकी बनाएगी थी वो अभी postpone हो गई है एक साल और तो यह बात तो confirm है कि हमारी fourth country बनेगी इंडिया जैसा चंद्रियान 2 में भी fourth country थी तो वो बात ध exactly बतानी कब इसको launch करेंगी पहले तो इसमें बोला गया था तीन flight होनी थी इसमें दो unmanned flight और एक man के साथ में man and woman जो भी है तो person को डाल के तीसरी flight होनी थी जैसे हमने देखा Artemis program के अंदर में one two बिना आदमियों के था second में आदमी थे लेकिन land नहीं किया third के अंदर आदमी के घुमाना है उपर और तीसरे case में आदमियों के साथ तो जो दो unmanned इसकी flight होनी थी वो थी December 2020 और July 2021 अब यह दोनों cancel हो चुकी है अब माना जा रहा है कि यह होगी अब 2021 में December 2021 और यह होगी July 2021 और फिर नीचे जाके December के अंदर में 2021 के अंदर में शायद flight हो या 2022 के अंदर मे flight जाए जिसमें person हो बैठे होंगे तो मतलब यह late हो जाएगा इसकी date नहीं है यह बार ध्यान रखने है launch करेंगे GSLV Mach 3 से जिसमें 3 stage होती है तो यह भी ध्यान रखना है GSLV या PSLV से launch कर रहे है 300-400 km उपर जाएगा यह और take-off से उपर पहुंचने के लिए लगेंगे 16 minute 16 minute क जाने के लिए 7 दिन उपर और return करने के लिए 36 minute यह लगाएगा ओके जी तो यह सारी बाते होगी और जो गगन्यान है जो crude mission है वो छोटा सा होगा जैसे NASA ने बनाया हुआ है Orion उनका भी spacecraft है जिसमें लोग जाएंगे तो इंडिया का ऐसा spacecraft Orion को बोला जा रहा है गगन्यान यह तो यह ध्यान रखना है help करेगा यह space diplomacy में basically इंडिया के हाथ में भी power आ जाएगी future में अगर space के उपर policy बनती है तो इंडिया का भी उसके अंदर में लोग हमाना जाएगा बाखी चंद्रियान की 2 की दर आई मतलो काफी ज़दा space exploration होगी हमारी country को भी मदद करेगा एक scientific temperament develop करने में economy के अंदर में भी boost देखने को मिलेगा पहली बात तो यह हमारी capability सीथ हो जाएगी दूसरे वाले isro के लिए business increase हो सकता है तीसरा हमारी जब भी कोई mission उपर launch करते हैं तो उसके लिए काफी सारी industry साथ में मिलके आती हैं और हम लोगों को भी benefit होगा इससे क्योंकि जो इसरो के पास में lithium-ion battery है lithium-ion battery की technology है जिसको यूज के जाता है हमारी electric vehicle के अंदर में तो इसरो ने उसको अब commercialize करके मतलब उन्होंने दूसरी countries दूसरी companies को इंडिया के अंदरी private company को बेच दिया आप भी बनाओ ये वाली batteries बगरा बनाओ उसी तरीके से इसी गगनियान के अं लेकिन यह हम लोगों के लिए भी काम आजाएगा इस तरो इसको बेच सकती है commercialize कर सकती है इसी के साथ में काफी सारी technology को test किया जाता है जब space के अंदर जाते हैं जैसे हमारे पास में जब आप space में जाओगे तो आपका blood pressure decrease होना शुरू हो जाएगा blood pressure decrease होना शुरू हो जा है that your rating शुरू होगी यह सारे जो लक्षन है यह aging के लक्षन है मतलब जब person aging करने लगता है तो यह सब चीजें उसके साथ होने लगती है same जब आप space में जाते हो तो होने लगती है basically जब आप space के लिए कोई दवाई बनाओगे या space के अंदर में जब person रह के आएगा उसके उपर experiment चलेंगी वो हमारी aging related studies के अंदर में helpful होता है plus काफी सारी दवाईया diabetes के लिए जो बनती है हर्ड पेसेंट Alzheimer के लिए उन सब की testing जो है space के अंदर में भी होती है space के अंदर में जो information बगरा मिलती है उससे हमें जानकारिया मिलती है हमारी normal बिमारियों के लिए ठीक है बाकी technology तो काम आती आती है लेकिन दवाईयों के क्षेत्र में काफी मदद मिलती है plus लोग अगर उपर जाएंगे तो हमें पता चलेगा लोग radiation के से कैसे उनके उपर effect होता है future में मार्स के उपर अगर आपने move करना है उन लोगों के लिए क्या क्या सुरक्षा हमें करनी पड़ेगी plus isolation phase करनी पड़ती है आपको एक छोटे से डबबे में जाओगे वहां पे कुछ दिम रहोगे तो isolation phase करनी बढ़ती है mental जो problems होती है जो aging population होती है old age people होते हैं उनकी जो problem है और जो space में उपर जाते हैं उनकी problem सेम सेम आती है तो उनके उपर जो research करेंगे वह हमारी old age population के लिए भी काफी मददकार होती है plus heart की surgery वगएरा यह सब चीजे मतलब काफी important होती है basically जब भी आप उपर जात करते हो उसी के लिए यह वाला काम भी हमारे लिए important है social benefit काफी होते है इसके और एक broader framework बनता है collaboration के लिए future में जिसे बाद में अगर space mission आपने station आपने लगाना है moon के उपर तो जैसे इंडिया भी Russia के साथ collaborate कर रहा है France के साथ वैसे हमारे पास में NASA के साथ तो उस एक broader framework बनता है बाद में हम साथ में मिलके काम कर सकते हैं उसके बाद में वयों मित्र ये क्या है ये जाएगा हमारे बास में गगनियान spacecraft के अंदर में तो एक तो लोगों के साथ भी जाएगा और बिना लोगों के भी अकेला भी जाएगा जो हमारा वयों मित्र रोबोट है इसको बना ग करनी है बस बाकी important नहीं होतना तो location इसकी चल करे करनाठा के अंदर में आगे आते हैं तो आगे आता है हमारे पास में जैमीनी जैमीनी के एक डिवाइस है जैसे यह हमारे पास coastline है तो आपके phone जो होते हैं मलब 10-12 km तक चलते हैं यहां तक coastline के अंदर में क्योंकि उतनी tower वगेरा मतलब खतम हो जाते हैं उसके बाद में तो आपके phone के अंदर signal कहां पे international border start हो जाएगा उन सब चीजों की जानकारियां हमारे जो मचुआरे होते हैं उनको नहीं होती उसी जानकारी को provide करने के लिए एक device बनाई गई एक ऐसा phone बनाए गया जो कि satellite के साथ में जुड़ा हुआ है यह हमारे बास में satellite based phone है जिसके उपर आप advisory service वेज होगे उनको बताओगे ocean की क्या condition है कोई potential fishing zone है disaster तो नहीं आ रहा यह सब चीज़ें बनाए जाएंगी तो एक phone आप अपने हाथ में रखोगे उस phone को बनाए गया है Indian National Center for Ocean Information Service जो कि हमारे पास में आता है Ministry of Earth Science के अंदर में Earth Science के अंदर आता है ज्यादा important नहीं है autonomous organization है Earth Science में आता है और हैदराबाद में इसका headquarter है बस इतना ध्यान रखना है उसके साथ में यह वाले जो device होगी या मतलब अच्छे से communicate कर पाएगी because यह satellite से है लेकिन problem इसमें यह आ रही है एक तो यह महंगी काफी है 9000 देने पड़ेंगा आपको एक device के दूसरा इसमें सिर्फ one way communication है मैं तो आपको information दे पाऊँगा आप call नी कर पाऊगे मुझे back तो मैं सिर्फ information बता पाऊँगा कि यहाँ पे fishing ground अच्छे है यहाँ पे disaster आने वाला है लेकिन आप back call नी कर सकते इसके उपर तो यह ध्यान र एक low earth orbit के अंदर होती है फिर हमारी geostationary orbit के अंदर होती है वो घूम रही होती है उनका अपने में communication नहीं होता और वो कौन सी location के उपर है उसको check करने के लिए ground के उपर हमें station बनाने पड़ते हैं उससे हम एक तो अपनी satellite की location चेक कर सकते हैं उपर से हम कोई space object होते हैं space में debris होता है उसको भी check कर सकते हैं कहीं वो hit तो नहीं करने वाला हमारी वाले system को तो ऐसे हमने system ground के उपर लगाये होते हैं अपनी satellite की exact location पता करने के लिए लेकिन हमारी satellite जो होती है जैसे यहाँ पर अर्थ है तो lower orbit के अंदर में तो तेजी से घूमती है वो हमारा जो system होता है all time के उपर उनको track नहीं कर पाता उन सब के बीच में all time में communication नहीं हो पाती satellite के बीच में तो उन सब को ensure करने के लिए हमने space to space tracking system बनाएंगे जिसके अंदर में space के अंदर में हमने satellite छोड़ेंगे और उस 2-3 group की satellite भेजेंगे उपर और वो track करेंगी जितनी भी satellite हैं उनसे वो इंडियन data relay system इसमें हम दो satellite भेज रहें उपर और कहां पर बेजेंगे geostationary orbit में और जो हम satellite भेजेंगे geostationary orbit में जो से मालो यहां पर एक है यहां पर दो यह जितनी भी हमारी satellite उपर होंगे उनसे communication के अंदर होंगी है उनसे data वगेरा भी receive करेंगी प्लस उनकी location वगेरा भ होगा यह हम अपना space station बनाने वाले उससे बात करने में भी help मिलेगी इन satellite से उनकी location पता करने के लिए फिर space docking आपको करनी बढ़ेगी space docking का मतलब space में दो object को जोड़ना जैसे जब आप space station अगर उपर बनाते हो तो ऐसे नहीं आप पूरा इतना बड़ा space station हो हजारों के ज दोड़ सकते हो हमारे पास तो उतना rocket भी नहीं है उसके लिए हम क्या करते हैं छोटे-छोटे pieces के अंदर भेजते हैं और उपर space के अंदर उसको जोड़ते हैं तो उन चीजों को बोलते हैं space docking space station इन सब के लिए काफी जदा important होगा यह विकास हम monitor कर सकते हैं अपनी पूरी कंट्री यूएस चाइना जपान यूरोप तो याद रखना इंबिया पांचवी कंट्री बनेगा जब इंडिया के पास ऐसी सैटलाइट होगी तो तो ध्यान रखना है और यह बात ध्यान रखनी कौन से और्बिट में लो और्थ और्बिट में तो इसको डाल नहीं सकते अ हमारे पास PSLV है, GSLV और अब एक SSLV भी बना दिया गया तो SSLV के बारे में ध्यान रखना है GSLV, PSLV तो हमने देख लिए SSLV के बारे में थोड़ी इंफ्रमेशन देखनी पड़ेगी बेसिक हमारे पास में मुद्दा यह आ रहा है, पहले कुछ समय से जैसे 2012 से जो हमारी स्मॉल सेटलाइट है, चोटी-चोटी सेटलाइट है, उनकी amount increase होता जा रहा है स्मॉल सेटलाइट वो जो कि हमारे 500 केजी या 600 केजी से कम है, जैसे यहाँ पर आप देखोगे, यह हमारे पास में स्मॉल सेटलाइट है, अब next year देखो कितनी जादा increase होई, कितनी increase होई, अब यह increase होती जा रही है, इस location के अपर में, और यहाँ पर मतलब maximum जो सेटलाइट लाँच की जाती है, वो छोटी सेटलाइट होती है, बड़े वाली अगर आप लाँच, अगर उसके लिए आप बड़ा रॉकेटर यूज करते हो, तो उसका खर्चा काफी ज़्यादा होता है, एक एक जो रॉकेट लाँच होता है, दो दो ठाइसो करोड रुपया, उसमें ऐसे उड़ जाता है, उसके लिए एक छोटा हम सेटलाइट, हमने एक सेटलाइट लाँचर बनाया, एक छोटा रॉकेट बनाया, जिसके ओपर छोटी-छोटी सेटलाइट को लेके जाएंगे, और बड़े रॉकेट की प्रावलम ये भी होती है, आपको दो-तिन महीने पहल नहीं सकते, वो उतना एकनोमिकल भी नहीं होता, तो ISRO ने इस मार्केट को टैप करने के लिए, क्या किया, अपना एक नया लाँच सिस्टम लाँच किया, जिसको बोलते है, स्मॉल सेटलाइट लाँच वीकल, तो ये रॉकेट है, जो की छोटी सेटलाइट को लाँच करता है, इस से ISRO और ज़्यादा कैप्चर करने की कोशिच कर रहा है, इसको डिजाइन किया गया है, ISRO के विक्रम साराभाई सेंटर के द्वारा, तो इसकी ये आपको याद रखना है, 500 गेजी, लेके जा सकता है, ये 300 किलिमेटर तक, ठीक है, तो ये बातें ध्यान में स्टेजें, जी एसलवी में 3, इसमें 4 स्टेजें, तो बस इतना ध्यान रखना है, उसके बाद आया भूवन पंचायत, भूवन पंचायत क्या है, पंचायत के लिए एक सॉफ्ट्वेर है, जो की डिजाइन की अगया है, ISRO के दोरा, जो की ISRO का जो डाटा होता है, ISRO का मिलेगा, ISRO जैसे पूरी images लेता है, यह आपकी पंचायत है, इसमें मंद्रिगा का कितना काम हुआ, उन सब के लिए ISRO information देगा, कहां पे आपका घर है, कहां पे आपके प्लांट है, कहां पे आपका जमीन है, एक planning अगर आपने करनी है अपने area में, उसके लिए डाटा बग important नहीं है, important इस लिहास से है, कि यह engine है rocket engine, rocket engine और turbo jet engine होते है, rocket engine के अंदर में क्या होता है, fuel और उसका oxidizer जो होता है, वो साथ में लेके जाना पड़ता है, means oxygen वो अपने आपकी यूज़ करता है, उसको बोलते है rocket engine, यूँकि rocket engine अर्थ के atmosphere से बाहर जाता है, अब अर्थ के atmosphere से satellite को छोड़ने के लिए, अगर बाहर जाओगे, तो space के अंदर में तो कोई oxygen आपको मिलेगी नहीं, तो वो अपने oxygen साथ में carry करता है, और turbo jet engine जो है वो, जो हमारा airline के अंदर use होता है, जो हमारे लड़ाक को विमान होते है, उनमें use होता है, वो आसपास के area से खिंचता है हवा को, वो turbo jet engine है, तो ध्यान सिर्फ ये रखना है, विकास engine एक liquid fuel वाला engine है, liquid fuel इसमें use होता है, इसको use किया जाता है PSLV, GSLV के अंदर में, और इनकी कुछ stages के अंदर इसको use करते है, थोड़ा सा important इसलिए बन जाता है, क्योंकि हमारे पास एक और program है, कावेरी engine, आपको कावेरी engine से confuse करने के लिए बोल सकते हैं, इसको हम पिछले कई जमानों से create कर रहे हैं, महतमगान जी की time से create कर रहे हैं, लेकिन हमसे अभी यह बनानी, बेसिकली जो हमारे turbo jet, turbo fan जो engine होते हैं, उनकी technology काफी complex होती है, जो आप plane देखते हो, जिस plane के अंदर आप fly करते हैं उन मतलब काफी जदा मतलब आपके काम अच्छे हो जाते हैं, इंडिया काफी सालों से, महलों, decades से try कर रहा है इसको बनाने के लिए, चाइना भी कई जमाने से try कर रहा है, चाइना की engine भी महा गटिया engine है उनके वास, महलों, थोड़ा बहुत बनाई लेते हैं, वो ऐसे छोटे पा रहा है, अब हम उसके लिए मदद लेने की कोशिश कर रहे हैं, various countries की, इसी के लिए, जब आप बोलते हो, तेजस हमने अपना विमान बनाया, तो engine कभी उसके अंदर में अपना नहीं होगा, engine हम या तो US से लेंगे, या फ्रांस से या रशिया से लेंगे, सेम चाइना को भी engine किसी और से लेना पड़ता है, क्योंकि engine complex होता है, तो विकास engine, rocket engine हम बनाते हैं खुद, उसमें कोई problem नहीं है, turbofan engine जो होते हैं, जो की बाहर से oxygen कीचते हैं, वो काफी complex technology होती है, और India उसके उपर में अपने खुटने रगड राया भी, हम बनाएंगे तीरे तीरे, US ज साल पीछे से लड़ रहे हैं, world war 1 के टाइम से बना रहे हैं, तो इनके पास तो मतलब expertise है, तो हम धीरे धीरे सीख रहे हैं, बोलने का मेरा basic मतलब है, आपको कावेरी से विकास को confuse किया गया, तो confuse ना होना, कावेरी engine, turbofan engine, या turbojet engine का एक प्रकार है, जिसको हम बनाने की कोश रहा है, तो उसको हम अपने तेजस में यूज़ करेंगे, और और भी हमारे काफी सारे, अगर आपने aeroplane भी अपने बनाने हैं, उसके अंदर में भी कावेरी engine को आप यूज़ कर सकते हो, तो ये इनकी importance आती है, PSLV के अंदर में second stage होती है, liquid, उसमें विकास engine को यूज़ क किया जा रहा है, कावेरी और विकास में confused मत होना बस, इतना देख लो, एक और प्रोग्राम है, जिसको 2019 के अंदर लौच किया गया था, 2019 के अंदर लौच किया था, इसको दो सालों के लिए, इस तरों ने बोला था, हम जो छोटी-छोटी countries हैं, उनको nano satellite development सिखाएंगे, क्य साल पहले जो हुई थी, उसको commemorate करने के लिए, ठीक है, 1969 होगा फिर ये, तो आजाएगा पचास फिर 2019 के अंदर में, तो 1969, तो उसके लिए Unispace, जो first conference हुई थी, United Nation की, उसको याद करने के लिए हमने लौच किया, उननती, जो छोटी-छोटी countries होगी हमारे पास में, आस-प पर काम चल रहा था, तो उननती प्रोग्राम, sometime seen in news, बस इतना यादा है, कुछ question है, जैसे गगनयान हो गया, चंद्रयान हो गया, इनके उपर detail में आएगा, बाकि ये चोटे, टुचे-टुचे question, विकास इंजन, फिर उननती, इनके उपर ऐसा है कि, one-liner शब, अगर आ गय communication satellite है, जो कि disaster के लिए भी काम कर लेते हैं, तो ये बड़ी satellite होंगी, और कहां जाएंगी, geostationary या geosynchronous orbit के अंदर में, low earth में नहीं जाएंगी, किसी भी satellite को अगर picture लेनी है, remote sensing करनी है, तो वो छोटा, कि जितने नजदीक उसको रखेंगे अर्थ के, उतना फाइदा होगा, अगर किसी satellite को आपने DTH के लिए यूज करना है, communication के लिए यूज करना है, तो उसको low earth orbit में नहीं रखोगे आप, क्यों, क्योंकि low earth orbit में satellite एक दिन के अंदर में काफी चक्कर लगाती है, ज्यादा चक्कर लगाएगी तो उसका connection वैसे ही तूट जाएगा, तो आपको बहु G-set-inset, communication satellite है, तो हमने एक satellite थी, inset 4A, उसको replace करने के लिए G-set 30 बेजी, इसको बेजा गया, काफी भारी थी, तो हमने इसको बेजा गया, France का rocket है, Arian 5, याद रखना है, Arian 5 फ्रांस का है, SpaceX का है, Falcon, तो याद रखना है, इसके अंदर में हमने इसको बेजा, 15 year life है, यह कुत important भी नहीं है, G-set, बस नाम नाम की important है, काम क्या करेगी, communication का काम करेगी, तो क्या DTH, V-set Services, basically communication का काम कर रही है, उसके बाद यह हमने देख लिया, कि यह हमारे करनाटक के अंदर में, चलकारे, location के उपर में, हमने space flight center बनाया, जो की coordinate करेगा, जो हमारा गगनियान mission होगा, उ वो हमें ध्यान रखना है, उसके बाद next वीडियो में, orbits के बारे में देखेंगे, तो यह इनके बारे में हमने देख लिया, यह छोड़ी जोटी information है, इनको उतने ही आपने तबज्यो देनी है, उतनी importance हो, जितनी की उनकी हालत हो, जितनी उनकी उकात हो, उसकी अनुसार, otherwise ज्यादा पढ़ने लगोगी, तो आपको confusion हो, काइन के अंदर में, ओके, तो अब मिलेंगे हम next वीडियो के अंदर में, तब तक के लिए धन्यवाद,